इस वक्त हम लोग मौजूद हैं दिल्ली के विजय चौक इलाके में। अगर हम इस वक्त के AQI की बात करें तो सफ़र ऐप पर ये AQI आप देख सकते हैं दिल्ली ओवरऑल में साढ़े तीन सौ के ऊपर, यानी वेरी पुअर कैटेगरी में पीएम 2.5 है, जो बेहद खतरनाक है। इस वक्त आप देखिए, यहाँ पर आप देखिए, चूंकि ये जो सामने यहाँ से राष्ट्रपति भवन बहुत दूर नहीं है, लेकिन आपको स्मॉग नजर आएगा, जिसकी वजह से आपको राष्ट्रपति भवन साफ नजर नहीं आ रहा। दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो अब जो तमाम कोशिशें की गई थी शायद वो नाकाफ़ी है। यही वजह है कि दिल्ली का प्रदूषण वेरी पुअर कैटेगरी से निकल नहीं पा रहा है। और अब अगर हम कहें तो जो उम्मीदें हैं वो दो चीज़ों से हैं। एक तो जो हल्की हवा चल रही है ये शायद थोड़ी तेज़ हो जाए तो दिल्ली की हवा साफ हो, और दूसरा जैसा कि अनुमान जताया जा रहा है कि एनसीआर के कुछ इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है। आप देख सकते हैं आसमान में बादल छाए हुए हैं हल्के, और इन्हीं से उम्मीद है कि अगर ये बरसते हैं तो दिल्ली और आसपास की आबो हवा कम से कम कुछ वक्त के लिए ज़रूर साफ हो जाएगी।
दिल्ली और दिल्ली के आसपास के राज्य तमाम इमरजेंसी मेजर्स ले रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी दिल्ली में एयर क्वालिटी यानी कि हवा की गुणवत्ता लगातार खराब बनी हुई है। इस वक्त हम बाहरी दिल्ली के इलाके में हैं, जहां आप देख सकते हैं कि किस तरह से स्मॉग की मोटी चादर सुबह के 11 बजे तक भी आसमान पे छाई हुई है। यहाँ से सबसे करीब जो AQI का मीटर लगा हुआ है वो रोहिणी में है, और अगर हम AQI के टर्म्स में बात करें तो इस इलाके में 400 के पार है AQI, यानी कि सीवियर कैटेगरी में। दिल्ली के दूसरे कोनों में भी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। ज़्यादातर दिल्ली के हिस्से इस वक्त वेरी पुअर कैटेगरी में हैं या सीवियर कैटेगरी में हैं, और ये सब तब हो रहा है जब दिल्ली के अंदर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी पे कंप्लीट बैन लगाया गया है। दिल्ली के आसपास के राज्यों में भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी पे तमाम तरह के बैन लगाए गए हैं। एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट किया जा रहा है ताकि दिल्ली और एनसीआर की हवा में सुधार हो, दिल्ली वालों और एनसीआर वालों को दमघोटू हवा से राहत मिले। लेकिन ऐसा लग रहा है कि फिलहाल एयर क्वालिटी इंडेक्स के हिसाब से राहत दूर है। वीडियो जर्नलिस्ट आलोक दास के साथ मैं अमित भारद्वाज, दिल्ली।